C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय दो, Bheen evam Dashamlav, पृष्ठ बयालीस। प्रश्नावली दो दशमलव तीन। एक, ज्ञात कीजिए। एक, ए, एक बटा चार का एक बटा चार, बी, तीन बटा पाँच का एक बटा चार, सी, चार बटा तीन का एक बटा चार। दो, ए, दो बटा नौ का एक बटा सात, बी, छह बटा पाँच का एक बटा सात, सी, तीन बटा दस का एक बटा सात। दो, गुणा कीजिए और न्यूनतम रूप में बदलिए यदि संभव है। एक, दो बटा तीन गुणा दो दो बटा तीन, दो, दो बटा सात गुणा सात बटा नौ, तीन, तीन बटा आठ गुणा सात बटा चार, चार, नौ बटा पाँच गुणा तीन बटा पाँच, पाँच, एक बटा तीन गुणा पंद्रह बटा आठ, छः, ग्यारह बटा दो गुणा तीन बटा दस, सात, चार बटा पाँच गुणा बारह बटा सात। तीन, निम्नलिखित भिन्नों को गुणा कीजिए। एक, दो बटा पाँच गुणा पाँच एक बटा चार, दो, छः दो बटा पाँच गुणा सात बटा नौ, तीन, तीन बटा दो गुणा पाँच एक बटा तीन, चार, पाँच बटा छः गुणा दो तीन बटा सात, पाँच, तीन दो बटा पाँच गुणा चार बटा सात, छः, दो तीन बटा पाँच गुणा तीन, सात, तीन चार बटा सात गुणा तीन बटा पाँच। चार, कौन बड़ा है? एक, तीन बटा चार का दो बटा सात अथवा पाँच बटा आठ का तीन बटा पाँच, दो, छह बटा सात का एक बटा दो अथवा तीन बटा सात का दो बटा तीन। पाँच, सैली अपने बगीचे में चार छोटे पौधे एक पंक्ति में लगाती है। दो क्रमागत छोटे पौधों के बीच की दूरी तीन बटा चार मीटर है। प्रथम एवं अंतिम पौधे के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। छह, लिपिका एक पुस्तक को प्रतिदिन एक तीन बटा चार घंटे पढ़ती है। वह संपूर्ण पुस्तक को छह दिनों में पढ़ती है। उस पुस्तक को पढ़ने में उसने कुल कितने घंटे लगाए? सात, एक कार एक लीटर पेट्रोल में सोलह किलोमीटर दौड़ती है। दो तीन बटा चार लीटर पेट्रोल में ये कार कुल कितनी दूरी तय करेगी?
आठ। ए एक। बक्सा में संख्या लिखिए ताकि दो बटा तीन गुणा डैश बराबर दस बटा तीस। दो, बक्सा में प्राप्त संख्या का न्यूनतम रूप डैश है। पृष्ठ तैंतालीस। बी एक। बक्सा में संख्या लिखिए ताकि तीन बटा पाँच गुणा डैश बराबर चौबीस बटा पिछहत्तर। दो, बक्सा में प्राप्त संख्या का न्यूनतम रूप डैश है। दो दशमलव चार भिन्नों की भाग। जॉन के पास छह सेंटीमीटर लंबी कागज़ की एक पट्टी है। वह इस पट्टी को दो सेंटीमीटर लंबी छोटी पट्टियों में काटता है। आप जानते हैं कि वह छह भाग दो बराबर तीन पट्टियाँ प्राप्त करेगा। जॉन छह सेंटीमीटर लंबाई वाली एक दूसरी पट्टी को तीन बटा दो सेंटीमीटर लंबाई वाली छोटी पट्टियों में काटता है। अब उसको कितनी छोटी पट्टियाँ प्राप्त होंगी? वह छह भाग तीन बटा दो पट्टियाँ प्राप्त करेगा। एक पंद्रह बटा दो सेंटीमीटर लंबाई वाली पट्टी को तीन बटा दो सेंटीमीटर लंबाई वाली छोटी पट्टियों में काटा जा सकता है, जिससे हमें पंद्रह बटा दो भाग तीन बटा दो टुकड़े प्राप्त होंगे। अतः हमें एक पूर्ण संख्या को किसी भिन्न से अथवा एक भिन्न को दूसरी भिन्न से भाग देने की आवश्यकता है। आइए हम देखते हैं कि इसे कैसे करना है। दो दशमलव चार दशमलव एक भिन्न से पूर्ण संख्या की भाग। आइए एक भाग एक बटा दो ज्ञात करते हैं। हम किसी संपूर्ण को कुछ बराबर भागों में इस प्रकार बांटते हैं ताकि प्रत्येक भाग संपूर्ण का आधा है। ऐसे आधे यानी एक बटा दो भागों की संख्या एक भाग एक बटा दो होगी। आकृति दो दशमलव एक एक को देखिए। आपको कितने आधे भाग दिखाई देते हैं? ऐसे दो आधे भाग हैं, इसलिए एक भाग एक बटा दो बराबर दो, साथ ही एक गुणा दो बटा एक बराबर एक गुणा दो बराबर दो। अतः एक भाग एक बटा दो बराबर एक गुणा दो बटा एक। आकृति दो दशमलव ग्यारह। यहाँ एक वृत्त को दो समान भागों में बांटा गया है।
इसी प्रकार तीन भाग एक बटा चार बराबर तीन संपूर्णों में से प्रत्येक को समान एक बटा चार भागों में बांटने पर एक बटा चार भागों की संख्या बराबर बारह। आकृति दो दशमलव एक दो से। आकृति दो दशमलव बारह। यहाँ तीन वृत्त दिए गए हैं। प्रत्येक वृत्त को एक बटा चार भाग में बांटा गया है। पृष्ठ चवालीस। यह भी देखिए कि तीन गुणा चार बटा एक बराबर तीन गुणा चार बराबर बारह। इस प्रकार तीन भाग एक बटा चार बराबर तीन गुणा चार बटा एक बराबर बारह। इसी प्रकार तीन भाग एक बटा दो और तीन गुणा दो बटा एक ज्ञात कीजिए। भिन्न का व्युत्क्रम। एक बटा दो के अंश एवं हर को परस्पर बदलने पर अथवा एक बटा दो का प्रतिलोम करने पर संख्या दो बटा एक प्राप्त की जा सकती है। इसी प्रकार एक बटा तीन का प्रतिलोम करने पर तीन बटा एक प्राप्त होता है। आइए सर्वप्रथम हम ऐसी संख्याओं के प्रतिलोम के बारे में चर्चा करते हैं। निम्नलिखित गुणनफलों को देखिए और रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। सात गुणा एक बटा सात बराबर एक, पाँच बटा चार गुणा चार बटा पाँच बराबर डैश, एक बटा नौ गुणा नौ बराबर डैश, दो बटा सात गुणा डैश बराबर एक, दो बटा तीन गुणा तीन बटा दो बराबर दो गुणा तीन बटा तीन बटा दो बराबर छह बटा छह बराबर एक, डैश गुणा पाँच बटा नौ बराबर एक। ऐसे पाँच और युग्मों को गुणा कीजिए। ऐसी शून्येतर संख्याएँ जिनका परस्पर गुणनफल एक है, एक दूसरे के व्युत्क्रम कहलाती हैं। इस प्रकार पाँच बटा नौ का व्युत्क्रम नौ बटा पाँच है और नौ बटा पाँच का व्युत्क्रम पाँच बटा नौ है। एक बटा नौ, दो बटा सात के व्युत्क्रम क्या हैं? आप देखेंगे कि दो बटा तीन का प्रतिलोम करने पर इसका व्युत्क्रम प्राप्त होता है। आप इस प्रकार तीन बटा दो प्राप्त करते हैं। सोचिए, चर्चा कीजिए एवं लिखिए। एक, क्या एक उचित भिन्न का व्युत्क्रम भी उचित भिन्न होगी? दो, क्या एक विषम भिन्न का व्युत्क्रम भी एक विषम भिन्न होगा?
इसलिए हम कह सकते हैं कि एक भाग एक बटा दो बराबर एक गुणा दो बटा एक बराबर एक गुणा एक बटा दो का व्युत्क्रम। तीन भाग एक बटा चार बराबर तीन गुणा चार बटा एक बराबर तीन गुणा एक बटा चार का व्युत्क्रम। तीन भाग एक बटा दो बराबर डैश बराबर डैश। पृष्ठ पैंतालीस। अतः दो भाग तीन बटा चार बराबर दो गुणा तीन बटा चार का व्युत्क्रम बराबर दो गुणा चार बटा तीन। पाँच भाग दो बटा नौ बराबर पाँच गुणा डैश बराबर पाँच गुणा डैश। इस प्रकार किसी पूर्ण संख्या को एक भिन्न से भाग करने के लिए उस पूर्ण संख्या को उस भिन्न के व्युत्क्रम से गुणा कर दीजिए। प्रयास कीजिए, ज्ञात कीजिए। एक सात भाग दो बटा पाँच, दो छह भाग चार बटा सात, तीन दो भाग आठ बटा नौ। किसी पूर्ण संख्या को एक मिश्रित भिन्न से भाग करते समय सर्वप्रथम मिश्रित भिन्न को विषम भिन्न में परिवर्तित कीजिए और तब इसको हल कीजिए। इस प्रकार चार भाग दो दो बटा पाँच बराबर चार भाग बारह बटा पाँच बराबर डैश। साथ ही पाँच भाग तीन एक बटा तीन बराबर पाँच भाग दस बटा तीन बराबर डैश। प्रयास कीजिए, ज्ञात कीजिए। एक छह भाग पाँच एक बटा तीन, दो सात भाग दो चार बटा सात। दो दशमलव चार दशमलव दो पूर्ण संख्या से भिन्न की भाग। तीन बटा चार भाग तीन का मान क्या होगा? पूर्व प्रेक्षणों के आधार पर हम पाते हैं तीन बटा चार भाग तीन बराबर तीन बटा चार भाग तीन बटा एक बराबर तीन बटा चार गुणा एक बटा तीन बराबर तीन बटा बारह बराबर एक बटा चार। अतः दो बटा तीन भाग सात बराबर दो बटा तीन गुणा एक बटा सात बराबर डैश। पाँच बटा सात भाग छः, दो बटा सात भाग आठ के मान क्या हैं?
मिश्रित भिन्नों को पूर्ण संख्या से भाग करते समय मिश्रित भिन्न को विषम भिन्न में परिवर्तित कीजिए, अर्थात दो दो बटा तीन भाग पाँच बराबर आठ बटा तीन भाग पाँच बराबर डैश चार दो बटा पाँच भाग तीन बराबर डैश बराबर डैश दो तीन बटा पाँच भाग दो बराबर डैश बराबर डैश। दो Dashamlav चार Dashamlav तीन एक भिन्न की दूसरी भिन्न से भाग। अब हम एक बटा तीन भाग छह बटा पाँच ज्ञात कर सकते हैं। एक बटा तीन भाग छह बटा पाँच बराबर एक बटा तीन गुणा छह बटा पाँच का व्युत्क्रम बराबर एक बटा तीन गुणा पाँच बटा छह बराबर पाँच बटा अठारह। इसी प्रकार आठ बटा पाँच भाग दो बटा तीन बराबर आठ बटा पाँच गुणा दो बटा तीन का व्युत्क्रम बराबर डैश और एक बटा दो भाग तीन बटा चार बराबर डैश। पृष्ठ छियालीस। प्रयास कीजिए, ज्ञात कीजिए। एक तीन बटा पाँच भाग एक बटा दो, दो एक बटा दो भाग तीन बटा पाँच, तीन दो एक बटा दो भाग तीन बटा पाँच, चार पाँच एक बटा छः भाग नौ बटा दो। प्रश्नावली दो Dashamlav चार। एक ज्ञात कीजिए। एक बारह भाग तीन बटा चार, दो चौदह भाग पाँच बटा छः, तीन आठ भाग सात बटा तीन, चार चार भाग आठ बटा तीन, पाँच तीन भाग दो एक बटा तीन, छः पाँच भाग तीन चार बटा सात। दो निम्नलिखित भिन्नों में से प्रत्येक का व्युत्क्रम ज्ञात कीजिए। व्युत्क्रमों को उचित भिन्न, विषम भिन्न एवं पूर्ण संख्या के रूप में वर्गीकृत कीजिए। एक तीन बटा सात, दो पाँच बटा आठ, तीन नौ बटा सात, चार छः बटा पाँच, पाँच बारह बटा सात, छः एक बटा आठ, सात एक बटा ग्यारह। तीन ज्ञात कीजिए। एक सात बटा तीन भाग दो, दो, चार बटा नौ भाग पाँच, तीन, छः बटा तेरह भाग सात, चार चार एक बटा तीन भाग तीन, पाँच, तीन एक बटा दो भाग चार, छः, चार तीन बटा सात भाग सात। चार, ज्ञात कीजिए। एक, दो बटा पाँच भाग एक बटा दो दो, चार बटा नौ भाग दो बटा तीन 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 बटा सात भाग आठ बटा सात, चार, दो एक बटा तीन भाग तीन बटा पाँच पाँच, तीन एक बटा दो भाग आठ बटा तीन, छः, दो बटा पाँच भाग एक एक बटा दो, सात, तीन एक बटा पाँच भाग एक दो बटा तीन, आठ, दो एक बटा पाँच भाग एक एक बटा पाँच। दो Dashamlav पाँच। Dashamlav संख्याओं के बारे में आप कितनी अच्छी तरह पढ़ चुके हैं। आपने पिछली कक्षाओं में Dashamlav संख्याओं के बारे में अध्ययन किया है। आइए यहाँ हम संक्षिप्त में इनका स्मरण करते हैं। पृष्ठ सैंतालीस। निम्नलिखित सारणी को देखिए और रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। सारणी के स्तंभ हैं सैकड़ा यानी सौ, दहाई यानी दस, इकाई यानी एक, दशांश यानी एक बटा दस, शतांश यानी एक बटा सौ, सहस्रांश यानी एक बटा हजार, संख्या। दो, पाँच, तीन, एक, चार, सात। दो सौ तिरपन Dashamlav एक चार सात। छः, दो, नौ, तीन, दो, एक। डैश। शून्य, चार, तीन, एक, नौ, दो, डैश। डैश, एक, चार, दो, पाँच, एक, पाँच सौ चौदह Dashamlav दो पाँच एक। दो, डैश, छः, पाँच, एक, दो। दो सौ छत्तीस Dashamlav पाँच एक दो। डैश, दो, डैश, पाँच, डैश, तीन। सात सौ चौबीस Dashamlav पाँच शून्य तीन। छः, डैश, चार, डैश, दो, डैश। छः सौ चौदह Dashamlav तीन दो छः। शून्य, एक, शून्य, पाँच, तीन, शून्य, डैश।
उपर्युक्त सारणी में आपने ऐसी Dashamlav संख्याएं लिखी हैं जिनका प्रसारित रूप या स्थानीय मान दिया हुआ था। आप विलोम भी कर सकते हैं, अर्थात यदि आपको संख्या दी हुई है तो आप इसका प्रसारित रूप लिख सकते हैं। उदाहरणतः दो सौ तिरपन Dashamlav चार एक सात बराबर दो गुणा सौ जमा पाँच गुणा दस जमा तीन गुणा एक जमा चार गुणा एक बटा दस जमा एक गुणा एक बटा सौ जमा सात गुणा एक बटा हजार। जॉन के पास पंद्रह Dashamlav पाँच शून्य रुपये हैं और सलमा के पास पंद्रह Dashamlav सात पाँच रुपये हैं। किसके पास अधिक धन है? इसे ज्ञात करने के लिए हमें Dashamlav संख्याओं पंद्रह Dashamlav पाँच शून्य एवं पंद्रह Dashamlav सात पाँच की तुलना करने की आवश्यकता है। इसके लिए हम सर्वप्रथम Dashamlav बिंदु के सबसे बाईं तरफ के अंक से शुरू करते हुए बाईं तरफ के अंकों की तुलना करते हैं। यहाँ बिंदु के बाईं तरफ के दोनों अंक एक और पाँच दोनों संख्याओं में एक जैसे हैं, इसलिए हम दशांश स्थान से शुरू करते हुए Dashamlav बिंदु के दाईं तरफ के अंकों की तुलना करते हैं। हम पाते हैं कि पाँच सात से छोटा है। इस प्रकार हम कहते हैं कि पंद्रह Dashamlav पाँच शून्य पंद्रह Dashamlav सात पाँच से छोटा है, अतः सलमा के पास जॉन से अधिक धन है। यदि दशांश स्थान के अंक भी एक जैसे हैं तो शतांश स्थान के अंकों की तुलना कीजिए और इसी प्रकार आगे कीजिए। अब तुरंत पैंतीस Dashamlav छह तीन और पैंतीस Dashamlav छह सात, बीस Dashamlav एक और बीस Dashamlav शून्य एक, उन्नीस Dashamlav तीन छह और उनतीस Dashamlav तीन छह की तुलना कीजिए। धन, लंबाई और भार की निम्न इकाई को उच्च इकाई में परिवर्तित करते समय हमें Dashamlav की आवश्यकता होती है। उदाहरणतः तीन पैसे बराबर तीन बटा सौ रुपये बराबर शून्य Dashamlav शून्य तीन रुपये, पाँच ग्राम बराबर पाँच बटा एक हजार किलोग्राम बराबर शून्य Dashamlav शून्य शून्य पाँच किलोग्राम, सात सेंटीमीटर बराबर सात बटा एक सौ मीटर बराबर शून्य Dashamlav शून्य सात मीटर, पिछहत्तर पैसे बराबर डैश रुपये, दो सौ पचास ग्राम बराबर डैश किलोग्राम, पिचासी सेंटीमीटर बराबर डैश मीटर लिखिए।
पृष्ठ अड़तालीस। हम यह भी जानते हैं कि दशमलवों को कैसे जोड़ा और घटाया जाता है। इस प्रकार इक्कीस दशमलव तीन छह जमा सैंतीस दशमलव तीन पाँच है। इक्कीस दशमलव तीन छह जमा सैंतीस दशमलव तीन पाँच यानी अट्ठावन दशमलव सात एक। शून्य दशमलव एक नौ जमा दो दशमलव तीन का मान क्या है? उनतीस दशमलव तीन पाँच घटा चार दशमलव पाँच छह का अंतर है उनतीस दशमलव तीन पाँच घटा शून्य चार दशमलव पाँच छह यानी चौबीस दशमलव सात नौ। उनतालीस दशमलव आठ सात घटा इक्कीस दशमलव नौ आठ का मान बताइए। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक मयंक कुमार। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.